गूगल ने अपना Android 14 यहाँ पे अनाउंस कर दिया और सबसे अच्छी बात है इसके बीटा काफी सारे फोन्स के लिए ऑलरेडी अवेलेबल है। सिर्फ पिक्सल की बात नहीं कर रहा, आप Xiaomi के फोन में ट्राई कर सकते हो, वीवो में ट्राई कर सकते हो, टेक्नो के फोन में भी ट्राई कर सकते हो। लेकिन यहां पर मैंने ट्राई किया Android 14 के बीटा को Nothing Phone 1 के अंदर। लेकिन अगर आप लोग सोच रहे हो कि अपने फोन के अंदर Android 14 का बीटा डाल लो अगर उसकी लिस्ट में अवेलेबल है, तो डिस्क्लेमर यहां पे सुन लो। पहली प्रॉब्लम तो यह कि फोन के अंदर डालोगे तो फोन अनयूजेबल हो सकता है, फोन ब्रेक भी हो सकता है, फोन के अंदर भर भर के बग्स भी आ सकते हैं और नॉर्मल यूज के लिए तो बना ही नहीं है। लेकिन इससे एक अच्छी बात पता चलती है कि कंपनीज है वो अपने कुछ फोन्स को लेके सीरियस है कि उसके अंदर अपडेट्स प्रोवाइड करेंगी और Android 14 का बीटा अगर आ गया तो स्टेबल अपडेट भी जल्दी आ सकता है। खास तौर पे Nothing जैसी कंपनी जो कि एक नई कंपनी है, शुरुआत में उस फोन के अंदर दिक्कतें थी, बाद में सॉल्व करी, Android 13 का अपडेट लेट आया, लेकिन लग रहा है कि वो यहाँ पे काम कर रहा है और अपने फोन के अंदर एक स्टेबल वर्जन क्रिएट कर रहा है। और उम्मीद करते हैं कि Nothing Phone 1 के अंदर Android 14 का स्टेबल वर्जन जल्दी देखने को मिले जब Nothing Phone 2 आए तभी। हालांकि कई सारे लोग मुझसे पूछते रहते कि Nothing Phone 1 को लेना चाहिए अभी कि नहीं और Nothing Phone 2 का वेट करना चाहिए, और मैं पहले भी बोल चुका और यही बोलूंगा अंडर 30,000 या फिर पच्चीस हजार रुपए के सेगमेंट पे अगर ये फोन मिले Nothing Phone 1 लिया जा सकता है। तीस हजार रुपए के ऊपर बिल्कुल मत लेना। 25 से 30 की रेंज एक ऐसी है जहां पे आप एक सोच सकते हो कंसिडर करने का, लेकिन 25,000 में स्टिल अ डील 2023 के अंदर भी। अगर आप इंटरेस्टेड हो लेना चाहते हो तो यहाँ पे वीडियो के अंदर टैग कर दिया, वहां क्लिक करके आप इसे ले सकते हैं। लेकिन पहली चीज जब Android 14 के बीटा को मैंने इंस्टॉल किया ना, तो Nothing Phone 1 के अंदर सच बता रहा हूं, अच्छी बातें भी और बुरी बातें हुई, और बुरी बातें मैं आपको पहले बताना चाहूंगा। सबसे पहली चीज मेरे को लगा था कम से कम हमें इस बार ईस्टर एग देखने को मिलेगा Android 14 का कैसा, लेकिन सरप्राइजिंगली वहां पे सिर्फ अपसाइड डाउन केक लिखा गया है और जो ईस्टर एग है वो Android 13 वाला ही उन्होंने यहाँ पे चिपका दिया है। पता नहीं यार गूगल इसके ईस्टर एग को कब यहाँ पे अनाउंस करेगा। इसके साथ ही बात करें तो यहाँ पे भर भर के बग्स और भर भर के चीजें देखने को मिलती हैं। मतलब कि आप Nothing Phone 1 के अंदर Android 14 का बीटा डालोगे तो फिंगरप्रिंट रजिस्टर नहीं कर सकते, यहाँ पे फेस अनलॉक नहीं चलता, यहाँ पे पीछे जो ग्लिफ होता है वो काम नहीं करता, यहाँ पे बैटरी शेयरिंग का जो फीचर होता है जिसके अंदर रिवर्स वायरलेस चार्जिंग होती है वो अनअवेलेबल है। यहाँ तक कि कैमरा ऐप तो इतनी बेसिक दे रखी कि AOSP रोम की उठा के डाल दी, उसमें कोई पोर्ट्रेट मोड भी नहीं है। Nothing की जो एक भी बिल्ट इन ऐप होती है वो देखने को नहीं मिलती, एक भी विजिट देखने को नहीं मिलती, उनका जो फॉन्ट है डॉट मैट्रिक्स वाला वो तक गायब है। यहां तक कि स्क्रीन कास्ट कर रहे टीवी पे वो ऑप्शन तक नहीं है फोन के अंदर। कुल मिला के बात की जाए तो फोन के अंदर वो सारी चीजें हटा दी जो काम की थी, और बेसिकली ऐसा लगता है कि उन्होंने AOSP वाली रोम को लिया, उसको यहाँ पे कस्टमाइज किया अपने फोन के हिसाब से और अभी डाल के लोगों को दे दिया कि लोग यहाँ पर देखें, टेस्ट करें कि क्या चल रहा है। और बैक एंड में मेरे को लगता है लोग काम कर रहे होंगे Nothing OS 2.0 पे, जो शायद Nothing Phone 2 के साथ है। लेकिन एक बात मैंने सुनी है कि यहाँ पे Nothing OS 2 जब आएगा शायद Nothing Phone 2 के साथ, जो, जो सॉफ्टवेयर वाले फीचर है वो Nothing Phone 1 को एज एन अपडेट प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि Nothing ने ऑलरेडी 3 साल के अपडेट प्रॉमिस करे हैं। फोन 1 के अंदर ऑलरेडी Android 13 का अपडेट आ चुका है और फिर 14 और 15 का अपडेट आना बाकी है, जहां पे फोन के अंदर और भी फीचर्स को एड अप किया जा सकता है। लेकिन सरप्राइजिंगली जो बात मेरे को यहाँ पे काफी अच्छी लगी ना Android 14 के बीटा की, वो ये थी कि फास्ट और स्मूथ है। मतलब मैं आपको बता रहा हूँ कि इस फोन का एक्सपीरियंस ऐसा लग रहा था कि मैं गूगल पिक्सल को यूज कर रहा हूं, बिल्कुल You I you x सारी चीजें बिल्कुल वैसी देखने को मिल रही थी। बेसिकली Nothing ने कुछ नहीं किया, यहाँ पे ओएसपी वाली रोम को यहाँ पे डाल दिया बीटा के अंदर, जो एक अच्छा काम है, लेकिन इसके अंदर जल्दी से जल्दी अगर इंप्रूवमेंट करते रहे तो वो एक चीज है। हालांकि मैं सजेस्ट नहीं करूंगा कि कोई भी इंसान किसी और भी फोन के अंदर Android 14 के बीटा को ट्राई करे, क्योंकि अभी भी बहुत ही ज्यादा अर्ली स्टेज के अंदर और दिक्कतें लोगों को आ सकती है। अगर प्राइमरी फोन नहीं है बिल्कुल ट्राई मत करना। Nothing phone 1 के साथ ट्राई किया, एक्सपीरियंस खराब हो रहा है यहाँ पे, उसके बेटर है कि यहाँ पे आप रोल बैक करके वापस हो जाओ। लेकिन कम से कम वो Android 14 के बीटा को लिया, वो एक सही काम किया, क्योंकि Android 13 के बीटा को आए हुए अभी 6 महीने नहीं हुए, तो इतनी जल्दी Android 14 के बीटा को लाना सही चीज थी यहाँ पे। खैर ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पे कुछ ज्यादा मेजर चेंजेस नहीं थे और कुछ ऐसे खास फीचर्स यहाँ पर मिले नहीं। उम्मीद करता हूँ कि आगे चल के Nothing थोड़ा इंप्रूव करो, गूगल भी Android के अंदर कुछ इंटरेस्टिंग फीचर लाए जिसे हम यहाँ पे कम से कम शोकेस कर सके, वो एक अच्छी बात होगी। और एक बात ये रहेगी कि seven seven eight G plus Android 14 के साथ अच्छे तरीके से काम कर रहा था, तो लगता है कि Android 14 और Android 15 तक ही अच्छे तरीके से झेल लेगा, और इसीलिए इस फोन को आने वाले 1-2 साल के लिए रिकमेंड यहाँ पे किया जा सकता है। सिर्फ ये एक चीज थी, तो देख के काफी अच्छा लगता है कि सिर्फ फ्लैगशिप फोन तक ही बीटा नहीं आ रहा, अब कुछ बीच के मिड रेंज फोन के अंदर भी आ रहा है, और अंडर 30,000 में अभी भी एक बाय बना हुआ है। बाय द वे एक बात मेरे को यहाँ पे लगती है कि Nothing Phone 2 आएगा तो शायद forty to forty five thousand का आएगा, और उसके बाद भी Nothing Phone 1 को Nothing वाले डिसकंटिन्यू नहीं करेंगे, उसे वो बजट के अंदर बेचते रहेंगे, क्योंकि Nothing Phone 2 के बारे में बोलते हैं ऑलरेडी वो प्रीमियम होने वाला है, तो डेफिनेटली इस हिसाब से उसके दो सेगमेंट हो जाएंगे। और तब जाके अगर आपको एक अच्छी डील मिले Nothing Phone 1 के अंदर, तब भी आप इस फोन को अभी कंसिडर कर सकते हो। तो ये एक चीज थी यहाँ पर आपके लिए। बाकी आप में से किसी ने Android 14 के बीटा को एक्सपीरियंस किया है, कमेंट बताना ना भूलना। और क्या लगता है कि पिक्सल के बाद जो सबसे जल्दी अपडेट देगा Android 14 का, वो कौन सी कंपनी होगी, ये बात नीचे कमेंट बताओ। Thank you देखने के लिए, मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.